जय हिंद दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग कुछ इस प्रकार के सवालों से x का मान निकालना सीखेंगे। दोस्तों, आपको इस प्रकार का सवाल क्लास छः, सात, आठ, नौ, दस यानी कि आगे जितना क्लास में पढ़ेंगे आपको सभी के सभी क्लास में इस सवाल के बिना कोई भी काम नहीं चलने वाले हैं। so friends, इस वीडियो को आप पूरा देखिएगा ताकि आपको पूरी कंसेप्ट एकदम आसान भाषा में समझ में आ सके। दोस्तों, यहाँ पर पहला सवाल है थ्री एक्स प्लस फाइव बराबर बीस। दोस्तों, सवाल में ये पूछता है कि निम्न रैखिक समीकरणों में से x का मान ज्ञात कीजिए। दोस्तों, इस सवाल में इस बराबर का बहुत बड़ा रोल होता है, यानी कि बराबर के इस साइड को बोलते हैं एल एच एस। क्या बोलते हैं? L H S. L H S का मतलब होता है लेफ्ट हैंड साइड, यानी कि बायां पक्ष। इधर बोलते हैं आर एच एस। क्या बोलते हैं? आर एच एस, यानी कि राइट हैंड साइड, यानी कि दायां पक्ष। दोस्तों, अब क्या करना होता है ना कि देखना ये होता है कि एक सवाल जितना भी संख्या होते हैं उसको करना होता है एक तरफ और केवल अंकों को करना होता है एक तरफ। यानी कि आप देख सकते हैं कि इधर भी और इधर भी सब मिला के एक वाला केवल एक ही संख्या है, तो इसको केवल एक तरफ रखेंगे, बाकी अंकों को एक तरफ ले जाएंगे। अब दोस्तों, ले जाने का रूल ये होता है कि अगर कोई भी संख्या इधर प्लस में है, अगर आप इसका साइड चेंज करेंगे तो साइड चेंज करने पर ये वाला हो जाएगा माइनस में। अगर कोई इधर है माइनस में, अगर आप इसका साइड चेंज करेंगे तो इधर करने पर हो जाएगा प्लस में। यानी कि ये नियम दोनों के लिए लागू होता है। अगर इधर से लाएंगे इधर तब भी चिन्ह चेंज होगा, अगर इधर से लाएंगे इधर तब भी चिन्ह चेंज होगा, यानी कि प्लस का माइनस, माइनस का प्लस हो जाता है। अब दोस्तों, हमने बोला कि एक्स वाले को करना होता है एक तरफ, एक्स वाला केवल एक ही है तो कोई बात नहीं, बराबर बीस। यहाँ पर अंक है और प्लस में है, इसको लाना है बराबर के इस साइड तो हो जाएगा माइनस में, क्योंकि हमने बोला कि साइड चेंज करने पर चिन्ह बदल जाता है। तो इस प्रकार से प्लस का हो जाएगा माइनस। अब दोस्तों हो जाएगा थ्री एक्स बराबर बीस में घटेगा पाँच तो बचेगा पंद्रह, और अब निकालना होता है x का मान, यानी कि अगर आप लिखेंगे x बराबर तो क्या होगा पंद्रह। ये वाला जो तीन होता है ना, ये वाला गुणा में होता है, यानी कि अगर यहाँ गुणा में है, अगर इसका साइड चेंज करेंगे तो हो जाता है बट्टा में, यानी कि भाग में। नियम समझिए, अगर इधर है प्लस में, इसको लाएंगे इधर हो जाएगा माइनस में, अगर इधर है माइनस में, इसको लाएंगे इधर हो जाएगा प्लस में, अगर इधर है गुणा में, इसको लाएंगे इधर हो जाएगा बट्टा में, यानी कि भाग में, अगर इधर है भाग में, अगर इसको लाएंगे इधर हो जाएगा गुणा में, यानी कि सेम उल्टा होने वाला है। दोनों तरफ बात सेम है, अगर इधर से लाएंगे इधर तब भी, इधर से लाएंगे इधर तब भी, यानी कि प्लस का माइनस, माइनस का प्लस, गुणा के भाग, भाग के गुणा, इस प्रकार से हमने कर लिया। तीन पच्चे पंद्रह, यानी कि x का मान हो जाएगा पाँच। ये आपका हो जाएगा दोस्तों आंसर।
उम्मीद करता हूं कि आपको पहले सवाल से बहुत कुछ सीखने को मिला। अब करते हैं सवाल नंबर दूसरा। इसमें आप बहुत ही अच्छे तरह से जान जाएंगे और आपकी कन्फ्यूजन जो होगी दूर हो जाएगी। यानी कि इस प्रकार से अगला सवाल है सेवन एक्स प्लस सेवन और फोर एक्स प्लस नाइनटीन। दोस्तों सबसे पहले मैंने बोला था कि एक्स एक्स वाले संख्याओं को एक तरफ और अंकों को एक तरफ करना होता है। तो आप देख रहे हैं कि एक्स वाला संख्या यहाँ पर है, एक ठो यहाँ पर है। तो एक काम करते हैं कि एक्स वाले को लाते हैं इधर और अंकों को ले जाते हैं उधर। तो कितना हो जाएगा सेवन एक्स अपने स्थान पे, ये वाला फोर एक्स इधर है बराबर के, अगर आप इसको बराबर के इस साइड लाएंगे तो हो जाएगा माइनस में फोर एक्स बराबर उन्नीस। ये वाला सेवन है प्लस में, अगर आप इसको लाएंगे बराबर के इस साइड तो हो जाएगा माइनस में। अब यहाँ पे सेवन एक्स में फोर एक्स घटेगा तो बचेगा थ्री एक्स बराबर नाइनटीन में से सेवन घटेगा ट्वेल्व बचेगा। अब दोस्तों लिखेंगे एक्स बराबर ट्वेल्व, यहाँ पर जो थ्री है गुणा में है, अगर आप इसका साइड चेंज करेंगे तो हो जाएगा भाग में, तो इस प्रकार से तीन चौका बारह, यानी कि x का मान हो जाएगा चार। दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि अब यहाँ पे आपको सवाल नंबर पहला और दूसरा दोनों ही बहुत ही अच्छे तरह समझ में आ चुकी है। अगर आई हो तो इस वीडियो को प्लीज़ लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि आपको ऐसी वीडियो आगे भी मिलती रहे। so friends मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक नमस्कार, जय हिंद।